नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और आज मैं आपके साथ Honda C B three hundred F and Bajaj Pulsar N two fifty के एक डिटेल कंपैरिजन शेयर करने वाला हूँ। देखिए, ये जो Honda C B three hundred F देख पा रहे हो या फिर ये जो n250 देख पा रहे हो, इन दोनों बाइक के अंदर आपको डिफरेंस तो देखने को मिलेगा, बट उसके साथ साथ काफ़ी हद तक जो आपको सिमिलरिटीज़ भी देखने को मिलेगा। लाइक इसकी जो पावर है और n250 की जो पावर है, दोनों पावर सेम है बट टॉर्क डिफरेंट है। ऐसे ही काफ़ी हद तक जो इसमें आपको डिफरेंस भी देखने को मिलेगा एंड काफ़ी हद तक जो इसमें आपको सिमिलरिटीज़ भी देखने को मिलेगा, जिसके कारण सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि सी बी थ्री हंड्रेड लिया जाए कि n250 लिया जाए। इनफैक्ट इन दोनों बाइक के अंदर प्राइस में भी जो है ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलती है। तो इसी कन्फ्यूजन को जो है आज मैं आपका क्लियर करने वाला हूँ। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ आपको Honda C B three hundred F लेना चाहिए 2024 में या फिर pulsar n250 लेना चाहिए। और very special thanks to Rolta Bajaj Kolkata. आप अगर वेस्ट बंगाल के हावड़ा हुगली कोलकाता से देख रहे हो तो डेफिनेटली आप रोल्टा बजाज में कॉन्टैक्ट करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की कंपेरिजन फटाफट शुरू करते हैं। ओके, तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों बाइक की की से। तो pulsar n250 में आपको बजाज जो है प्रीमियम वेब की ऑफर कर रही है। वही अगर C B three hundred F की बात करें तो इसमें आपको एकदम प्लेन बेसिक सा नॉर्मल की देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोनों बाइक जो है सिंगल वेरिएंट के साथ आता है, dual disc with dual channel ABS and दोनों बाइक में जो आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिलती है। कलर जो अपना हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। Honda C B three hundred F में भी आपको तीन कलर देखने को मिलती है, रेड, ब्लैक और आपका ब्लू कलर। ब्लैक और जो ब्लू कलर है आपका मैट कलर है। और वही अगर यहाँ पे n250 की बात करें तो इसमें भी आपको तीन ही कलर देखने को मिलती है, रेड कलर है, आपका ब्रुकलिन ब्लैक कलर है और आपका पर्ल मेटालिक व्हाइट कलर है। तीनों कलर जो आपको ग्लॉसी कलर के ऊपर देखने को मिलेगा। प्राइस की अगर बात करें तो प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो C B three hundred F का जो 2024 model की अपडेटेड ऑन रोड प्राइस है वो है दो लाख के आसपास, टू लाख के आसपास जो आपको on road C B three hundred F देखने को मिल जाएगी। वही अगर pulsar n250 की बात करें तो इसका price on road price 2024 में वन लाख एट्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास जो इसकी अपडेटेड ऑन रोड प्राइस आपको कोलकाता में देखने को मिल जाएगी। तो कितना प्राइस में गैप है, ओनली फोर्टीन थाउजेंड के आसपास जो आपको प्राइस में डिफरेंस देखने को मिलेगा, जिसके कारण सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि n250 ले कि C B three hundred F को लिया जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोनों बाइक की स्पेक की तरफ। तो एकदम डिटेल में चलिए आज की कंपैरिजन करते हैं दोनों बाइक में आपको क्या कुछ अच्छा मिलती है, क्या कुछ बुरा मिलती है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे अगर Honda C B three hundred F की हेडलाइट सेटअप की बात करूँ तो इसमें आपको मिलती है all reflector L E D headlight setup. इसमें आपको कोई भी स्विचेबल हेडलाइट सेटअप देखने को नहीं मिलती है। जब भी आप बाइक को स्टार्ट करते हो तभी जाके इसकी जो मेन हेडलाइट है वो जल्दी स्टार्ट हो जाती है। और लाइट थ्रो की अगर बात करें तो एकदम बेसिक है, आपको सिटी के लिए तो ठीक ठाक लाइट देखने को मिल जाएगी, तब भी जो आपको थोड़ा बहुत कम लग सकती है, बट हाईवे के लिए ये लाइट जो है सफिशिएंट नहीं है। इसका लाइट थ्रो जो है मेरा बाइक है, मैं खुद इस बाइक को जो ओन करता हूँ, मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ अलग से ऑक्सिलरी लाइट, तो ये लाइट जो है उतना पावरफुल नहीं है। और इसमें आपको all reflector LED headlight setup दिया गया है विथ एलईडी ब्लिंकर्स के साथ, एंड इसमें आपको हैजार्ड भी मिलती है।
तो C B three hundred F में जो है आपको हैजार्ड स्विच अलग से देखने को मिलती है। वही अगर पल्सर n250 की बात करें फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसमें आपको मिलती है स्विचेबल हेडलाइट सेटअप। तो दिन के टाइम पे आप इसका जो प्रोजेक्टर है बाई फंक्शनल जो एलईडी प्रोजेक्टर है, इसको आप चाहे तो ऑफ करके रख सकते हो। और नाइट के टाइम पे या फिर जब इसकी नीड हो तब जो है इसकी मेन प्रोजेक्टर को जो है आप चाहे तो ऑन कर सकते हो। और सेगमेंट में सबसे पावरफुल लाइट थ्रो जो है आपको n250 में देखने को मिलेगा। बाई फंक्शनल एलईडी प्रोजेक्टर है। सिटी के लिए इसका लाइट बहुत ज़्यादा इनफ है। आप अगर हाईवे में भी विदाउट फॉग लाइट नाइट पे राइड कर दो तब भी हाईवे में भी अलग से आपको फॉग लाइट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसका जो बाई फंक्शनल एलईडी प्रोजेक्टर है इतना पावरफुल है। एलईडी डीआरएल, एलईडी ब्लिंकर्स इसमें भी आपको देखने को मिलते हैं। बट कोई भी हैजार्ड जो है इसमें आपको कंपनी ऑफर नहीं कर रही है, बट स्विचेबल हेडलाइट सेटअप जो है इसमें आपको देखने को मिलता है। फिलहाल जो है मैं इसको बंद करता हूँ। नेक्स्ट सस्पेंशन सेटअप की अगर बात करें तो दोनों में आपको 37 mm की अपसाइड डाउन फॉग मिलती है। इधर आपको शोभा की तरफ से सस्पेंशन मिलती है गोल्डन कलर में एनोडाइज्ड किया हुआ। और Honda C B three hundred F का जो यूएसडी है काफ़ी हद तक जो एक प्रॉपर यूएसडी की तरफ काम करती है। लाइक ये काफ़ी हद तक जो है स्टीफर साइड पे आपको यहाँ पे दिया गया है और एक्चुअल जो यूएसडी सस्पेंशन है वो थोड़ा सा स्टीपर साइड होती है, जिससे आपको जो है तगड़ा कॉर्नरिंग का कॉन्फिडेंस मिल सके। वही अगर यहाँ पे n250 की बात करें तो इसमें आपको मिलती है 37 mm की यूएसडी सस्पेंशन। ये आपका इंड्योरेंस की तरफ से आती है। इसका जो सस्पेंशन है थोड़ा सा आपको सॉफ्ट फील होगा दूसरा कोई भी आप अगर यूएसडी सस्पेंशन से इसको कंपेयर कर रहे हो तो। तो कॉर्नरिंग जो स्टेबिलिटी है वो आपको थोड़ा सा बेहतर फील होगा Honda C B three hundred F में as compare to Pulsar N two fifty. बाकी फेंडर की अगर बात करें तो n250 का जो फेंडर है थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा स्टाइलिश लगती है as compare to Honda C B three hundred F. दोनों बाइक में आपको dual channel A B S setup देखने को मिलती है, बट यहाँ पे ब्रेकिंग सिस्टम में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। n250 में आपको मिलती है मैसिव 300 mm petal disc with Grimeca caliper के साथ डुअल चैनल एबीएस है। यहाँ पे आपको एबीएस की मोड भी देखने को मिलती है। वही अगर Honda C B three hundred F की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलती है ओनली 276 mm की डिस्क विथ निसिन की कैलिपर। तो पेटल डिस्क भी जो है कंपनी यहाँ पे आपको ऑफर नहीं कर रही है। और 300 सीसी सेगमेंट वाइज 276 mm की रोटर इसके लिए सफिशिएंट नहीं है। तो ब्रेकिंग बाइट की अगर बात करें तो बहुत तगड़ा ब्रेकिंग आपको n250 में देखने को मिलेगा। C B three hundred F का जो स्पेशली जो फ्रंट ब्रेक है ये बहुत कम पकड़ती है और जिसके वजह से मैं जो है इसमें सेरामिक ब्रेक पैड यूज़ करता हूँ। सेरामिक ब्रेक पैड का जो प्राइस है लगभग 1300 के आसपास जो है सेरामिक ब्रेक पैड का प्राइस है। और कंपनी से जो निसिन की कैलिपर आता है उसकी ब्रेक पैड का प्राइस है ऑलमोस्ट आपको 800 के आसपास जो है सर्विस सेंटर में देखने को मिलेगा। और सेरामिक ब्रेक पैड मैं जब से यूज़ कर रहा हूँ स्टॉक ब्रेक पैड से इसकी बाइट जो है थोड़ा सा इंप्रूव हुई है, बट अभी भी जो है ब्रेकिंग में जो है ये थोड़ा सा मार खाती है। आप अगर n250 से कंपेयर करोगे, n250 का जो ब्रेकिंग सेटअप है बहुत ही तगड़ा है, बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। टायर प्रोफाइल की अगर बात करें तो 110 सेक्शन की टायर मिलती है, 110 बाई 70 17 की आपको इसमें ट्यूबलेस टायर दिया गया है n250 में। कोई भी रेडियल टायर जो कंपनी आपको ऑफर नहीं कर रही है।
और पीछे में आपको दिया गया है यहाँ पे 140 सेक्शन की टायर 140 बाई 70 17 की आपको इसमें ट्यूबलेस टायर मिलती है। ये भी एम आर एफ नाइलोग्रिप जैपर का टायर दिया गया। तो यहाँ पे n250 में आपको कोई भी रेडियल टायर जो है देखने को नहीं मिलती है। वही अगर यहाँ पे Honda C B three hundred F की बात करें तो इसमें आपको सामने में मिलती है हंड्रेड टेन सेक्शन की tyre hundred ten by seventy R seventeen की रेडियल ट्यूबलेस टायर। जी हाँ गाइस, ये आपका एम आर एफ रेब्जी सीरीज का टायर है, रेडियल टायर इसमें आपको देखने को मिलती है। और इसकी पीछे में आपको मिलती है 150 बाई सिक्सटी आर सेवेंटीन की आपको इसमें रेडियल ट्यूबलेस टायर मिलती है। तो C B three hundred F का जो दोनों टायर है, दोनों टायर आपको रेडियल टायर मिलती है। तो रेडियल टायर का जो ग्रिप है थोड़ा सा बेटर होती है आप अगर नॉर्मल नाइलोग्रिप जैपर से अगर कंपेयर करोगे तो। बाकी दोनों का जो रिम का डिज़ाइन है वो टोटली आपको डिफरेंट देखने को मिलती है। इसके रिम के साइड पे आपको स्पोर्टी स्टिकरिंग देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको कोई भी स्टिकरिंग वगैरह देखने को नहीं मिलती है। 14.1 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको C B three hundred F में देखने को मिलती है। वही अगर n250 की बात करें तो इसमें आपको 40 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलती है, हंड्रेड एम एल कम है। तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी मेरा हिसाब से काफ़ी तगड़ा आपको दोनों बाइक में देखने को मिलती है। और इधर आपको मेटल की टैंक जो है देखने को मिल जाएगी। इधर ऊपर जो कवर दिया गया ये पूरी फाइबर की है। बाकी माइलेज की अगर बात करें तो C B three hundred F का जो माइलेज है थोड़ा सा बेटर है n250 से। इसमें आपको लगभग सिटी में 35 प्लस के एम पी एल का माइलेज जो है सिटी में मिल जाती है। और आप अगर हाईवे में चलाओगे लगभग 80 के स्पीड पे सिक्स गियर पे तो आराम से आपको 40 से 42 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज जो है Honda C B three hundred F से मिल जाएगी। वही अगर यहाँ पे n250 की बात करें तो इसका सिटी में आपको 32 से 34 के आसपास जो सिटी में माइलेज मिल जाती है। और आप अगर हाईवे में इसको भी लगभग 75-80 पे क्रूज कर रहे हो, ये भी लगभग आपको 37 से 38 के एम पी एल के माइलेज जो है इस बाइक से भी आपको मिल जाएगी। बाकी दोनों का जो डिज़ाइन है टोटली आपको डिफरेंट देखने को मिलती है। आपको एक चीज़ मैं दिखा रहा हूँ, Honda C B three hundred F का जो ये जो साइड में जो आप काउल देख पा रहे हो ना, ये एक्चुअली फंक्शनल है, ये एरोडायनामिक डिज़ाइन के लिए दिया गया है। लाइक यहाँ पे आपको एयर वेंट्स दिख रहा होगा, तो बेसिकली इस बाइक की वेट काफ़ी कम है। लाइक आप अगर कोई भी three hundred three hundred C C bike से कंपेयर करोगे तो इस बाइक की वेट जो है काफ़ी कम है। ये ओनली 153 के जी इस बाइक की वेट है। और जिस हिसाब से इसकी वेट है उस हिसाब से इसकी जो पावर है वो काफ़ी हद तक आपको डिफरेंट देखने को मिलती है। तो पावर टू वेट रेशियो जो इसमें आपको काफ़ी तगड़ा देखने को मिलती है। और इसको और ज़्यादा हाईवे में स्टेबल करने के लिए तो आपको यहाँ पे प्रॉपर जो है डाउनफोर्स क्रिएट करने के लिए यहाँ पे एरोडायनामिक डिज़ाइन दिया गया है। तो जिसके वजह से यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे वेंट्स दिख रहा होगा, इसके वजह से जो ये बाइक हाईवे में हाई स्पीड में काफ़ी हद तक जो है स्टेबल चलती है। यहाँ पे pulsar n250 में आपको कोई भी ऐसा एयर वेंट्स वगैरह नहीं देखने को मिलती है, बट इसका जो डिज़ाइन है ये भी हाई स्पीड के लिए जो स्टेबल है।
बट uh, मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा स्टेबल लगती है Honda C B three hundred F as compare to Pulsar N two fifty. वही अगर C B three hundred F से अगर पल्सर एफ़ टू फिफ्टी को कंपेयर करोगे तो F two fifty and C B three hundred F जो है काफ़ी हद तक आपको स्टेबल देखने को मिलेगा हाईवे में। और एन टू फिफ्टी भी डेफिनेटली स्टेबल है, बट थोड़ा सा ज़्यादा बेटर स्टेबिलिटी जो है आपको C B three hundred F से मिलेगा। अभी सबका मन में जो डाउट है वो है दोनों बाइक की इंजन। तो पहले यहाँ पे Honda C B three hundred F की अगर बात करें तो इसमें आपको मिलती है two hundred and ninety three point five two C C single cylinder air and oil cool B S six phase two compliant fuel injected four valve engine setup इसमें आपको दिया गया है। इसमें आपको मिलती है twenty four point five P S की मैक्स पावर और twenty five point six N M की max torque, six speed gear box के साथ आती है, स्लिप एंड असिस्ट क्लच मिलती है एंड इसमें आपको होंडा सिलेक्टेबल टॉर्क कंट्रोल भी मिलती है जो बेसिकली आपका ट्रैक्शन कंट्रोल है। एंड इधर आ, इसकी जो आ, आ, आपका ऑयल कूलर सिस्टम है वो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो बड़ा सा ऑयल कूलर सिस्टम जो इसमें आपको दिया गया है और ये आपका ऑयल कूल के साथ साथ एयर कूल भी है। यहाँ पे साइड में आपको इसकी फिन्स भी दिख रहा होगा। तो अभी अगर एन टू फिफ्टी की इंजन स्पेक की बात करें तो ये आपका two forty nine point zero seven C C single cylinder air and oil cool B S six phase two compliant fuel injected two valve S O S C engine setup इसमें आपको देखने को मिलती है। डी टी एस I technology भी इसमें आपको दिया गया है। पावर फिगर की अगर बात करें तो twenty four point five P S की मैक्स पावर मिलती है, बट टॉर्क जो है आपको थोड़ा सा कम मिलती है। आप अगर C B three hundred F से कंपेयर करोगे इसमें आपको मिलती है twenty one point five newton metre की मैक्स टॉर्क, वो भी फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ। स्लिप एंड असिस्ट क्लच इसमें आपको मिलती है, ट्रैक्शन कंट्रोल भी इसमें आपको देखने को मिलती है। तो इसका इंजन में बस दो ही खामियां हैं, एक है आपका ये आपका फाइव स्पीड गियर बॉक्स, अगर सिक्स स्पीड हो जाता तो डेफिनेटली ये बाइक हाईवे के लिए और भी बेहतरीन हो जाता। और उसके साथ साथ C B three hundred F से इसमें आपको टॉर्क थोड़ा सा कम देखने को मिलती है, बट उसमें भी उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं है। इसमें अगर वो सिक्स स्पीड गियर बॉक्स हो जाता ना तो और भी बढ़िया बात बन जाता। बाकी यहाँ पे आपको इसमें भी बड़ा सा ऑयल कूलर सिस्टम दिया गया है जिसमें आपको कंपनी फिटेड जो है यहाँ पे प्रोटेक्शन भी देखने को मिलती है। दोनों बाइक में वाइब्रेशन की अगर बात करूँ तो दोनों बाइक काफ़ी रिफाइन है, काफ़ी हद तक रिफाइन है एंड काफ़ी स्मूथ है दोनों बाइक। एंड पावर जो है दोनों बाइक में आपको मिलती है initial to mid range power, top end power दोनों इंजन से आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो मिड रेंज जो ग्रांड है वो दोनों बाइक में आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगा। कंपनी फिटेड क्रैश गार्ड आपको एन टू फिफ्टी में देखने को मिलती है। यहाँ पे होंडा कोई भी क्रैश गार्ड ऑफर नहीं करती है, ये आफ्टर मार्केट क्रैश गार्ड है, जाना का है, आप परचेस कर सकते हो जाना का वेबसाइट से। बाकी दोनों में आपको नीचे में इंजन बेली पैन दिया गया है। तो एन टू फिफ्टी का जो इंजन बेली पैन है थोड़ा सा स्टाइलिश दिखता है, डुअल पैनल फिनिश में दिया गया है। होंडा में आपको बेसिक प्लेन फाइबर की इंजन बेली पैन दिया गया है, बट इसमें भी आपको थोड़ा सा एरोडायनामिक डिज़ाइन जो है इसकी बेली पैन में भी आपको देखने को मिलेगा।
ग्राउंड क्लियरेंस में भी काफ़ी हद तक आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। Like C B three hundred F का ग्राउंड क्लियरेंस इनफ है, one hundred and seventy seven M M इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है। अगर यहाँ पे n250 की बात करें तो इसमें आपको मिलती है ओनली 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस, तो लगभग 11 से 12 mm के आसपास जो है ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा है cb300f का। एंड अगर सीट हाइट की बात करें तो इसकी सीट हाइट है 789 mm और n250 का जो सीट हाइट है ऑलमोस्ट 800 mm के आसपास, तो लगभग 11 mm के आसपास जो है सीट हाइट में भी आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। ओके, तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे Honda cb300f के ऊपर बैठ रहा हूँ, तो इसकी राइडिंग पोस्चर आप यहाँ पे देख पा रहे हो, थोड़ा सा जो अपराइट राइडिंग पोस्चर है, बहुत ही कंफर्टेबल राइडिंग पोस्चर जो है मेरे को लगता है honda cb300f का राइडिंग पोस्चर। पैर पोस्चर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, बाकी यहाँ पे ऐसे जो है आपका राइडिंग पोस्चर रहने वाला है, तो काइंड ऑफ जो है अपराइट राइडिंग पोस्चर इसमें आपको देखने को मिलती है। हैंडल बार जो है थोड़ा सा ऊपर के साइड पे है, बहुत ही कंफर्टेबल है एक्चुअली। और वही अगर pulsar n250 की बात करें तो n250 का जो राइडिंग पोस्चर है थोड़ा सा मेरे को स्पोर्टी लगता है, थोड़ा सा जो इसको चलाने के लिए आपको झुकना पड़ता है, ऐसे जो आपको झुकना पड़ता है। इसका पैर पोस्चर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, थोड़ा सा जो है रियर फॉरवर्ड है as compare to cb300f। और बाकी इसका राइडिंग पोस्चर जो कुछ इस तरीके का है और इसका सीट हाइट भी ज़्यादा है, eight hundred M M seat height है, जिसकी वजह से जो है आपको थोड़ा सा जो है एग्रेसिव राइडिंग पोस्चर जो है देखने को मिल सकती है। बाकी पैर जो है इतना ही मेरा पहुंच रहा है eight hundred M M seat height पे। मेरा हाइट है अराउंड फाइव फुट एट के आसपास, तो आपका हाइट अगर फाइव फुट सिक्स भी है तो तब भी जो है आप दोनों बाइक को इजीली कंफर्टेबली चला पाओगे। और honda cb300f में आपका पैर कितना तक जा सकती है वो मैं एक बार आपको दिखा दे रहा हूँ। एकदम मेरा हाइट है फाइव फुट एट के आसपास, पूरा मेरा पैर जो है दोनों साइड पे एकदम आराम से पहुंच रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। तो राइडिंग पोस्चर जो है cb300f का थोड़ा सा कंफर्टेबल लगा as compare to n250। Like आप अगर लॉन्ग राइड वगैरह कर रहे हो तो डेफिनेटली cb300f में जो है आप एकदम कंफर्टेबल राइडिंग पोस्चर से जो है लॉन्ग राइड कर सकते हो। अगर वेट की भी बात करें तो pulsar n250 का वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, वन सिक्सटी फोर के जी इस बाइक की वेट है। और वहाँ पे cb300f का जो वेट है only one hundred and fifty three K G C B three hundred F की वेट है। तो पावर टू जो वेट रेशियो है काफ़ी तगड़ा है। और स्पेशली ये cb300f का जो टॉर्क है ना, वो टॉर्क आपको हर टाइम जो है फील होगा। इतना टॉर्क जो है आपको इनिशियल जो टॉर्क है वो आपको इस इंजन से देखने को मिलती है। स्प्लिट सीट सेटअप है तो दोनों में आपको स्प्लिट सीट सेटअप मिलती है। बाकी कंपनी फिटेड अगर सीट कंफर्ट की बात करें तो कंपनी जो है आपको n250 में ज़्यादा बेहतर सीट प्रोवाइड कर दी है। यहाँ पे cb300f की अगर बात करें तो इस सीट को जो है मैं मॉडिफाई करवाया हूँ। पहले इसमें जो सीट था उसमें पैडिंग ही था नहीं, जिसके वजह से थोड़ा सा जो है दिक्कत आता था। लाइक कोई भी गड्ढा या फिर बम्पर के ऊपर से जब भी मैं बाइक को लेके निकलता था तो थोड़ा सा जो है मेरे को झटका लगता था। कंपनी फिटेड इसमें आपको अच्छा खासा सीट देखने को नहीं मिलती है। स्पेस तो चलिए ठीक ठाक है, बट स्टॉक सीट जो है इसका बहुत ही बेकार है। वही यहाँ पे n250 में आपको स्टॉक सीट ही काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलती है। बाकी दोनों का जो लुक है, दोनों का जो डिज़ाइन है वो टोटली आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। इधर अलग से जो है मेरा टॉप रैक लगा हुआ है, ये भी जाना का है। बाकी इसमें आपको स्प्लिट ग्रैबल देखने को मिलती है। ये टॉप रैक जो है मैं टूरिंग के लिए इसको बेसिकली यूज़ करता हूँ इस बाइक को, तो टूरिंग के लिए जो है यहाँ पे टॉप रैक इंस्टॉल किया हुआ है। बाकी इसमें भी आपको स्प्लिट ग्रैबल दिया गया है। थोड़ा सा ज़्यादा स्पोर्टी दिखता है pulsar n250, इसकी जो लुक है, जो डिज़ाइन है वो थोड़ा सा ज़्यादा स्पोर्टी है एज़ कंपेयर टू यहाँ पे Honda C B three hundred F. Exhaust की अगर बात करें तो इसमें आपको मिलती है सिंगल बैरल एग्जॉस्ट। तो एक बार मैं इसको स्टार्ट करके सुना दे रहा हूँ, आपको लाइक फील नहीं होगा ये एक 300 सीसी का बाइक स्टार्ट हो रहा है। मतलब बहुत ही सूदिंग, बहुत ही सोबर सा जो एग्जॉस्ट नोट आपको Honda C B three hundred F में सुनने को मिलेगा। पहले सुनिए। बाकी यहाँ पे अगर n250 की बात करें तो इसमें आपको company fitted stock dual barrel exhaust मिलती है। इसकी एग्जॉस्ट नोट मेरे को बहुत ही प्यारा लगता है, एक बार आप पहले सुन लीजिए इसकी एग्जॉस्ट नोट। n250 का जो एग्जॉस्ट नोट है ना, काफ़ी हद तक आपको बेस इसमें आपको ज़्यादा सुनने को मिलेगा as compare to C B three hundred F. और इसका एग्जॉस्ट नोट में वो एक स्पोर्टी वाली फील जो है आपको सुनने को मिलेगा। बाकी इसकी जो एग्जॉस्ट का लुक है वो भी काफ़ी हद तक जो है आपको डिफरेंट देखने को मिलती है। एक स्पोर्टी एग्जॉस्ट जैसा फील जो है आपको इसकी लुक से डेफिनेटली देखने को मिलेगा। बाकी फुट रेस्ट की अगर बात करें तो दोनों बाइक में आपको डिफरेंट डिफरेंट फुट रेस्ट देखने को मिलती है। इधर आपको एल्यूमिनियम फुट रेस्ट पिलियन के लिए दिया गया है और राइडर का जो फुट रेस्ट है इसमें भी आपको aluminium rubber coated foot rest दिया गया है। तो दोनों का जो फुट रेस्ट है ठीक ठाक है मेरा हिसाब से। उसके साथ साथ बॉक्स का स्विंग आर्म आपको दोनों बाइक में देखने को मिलती है। बट यहाँ पे C B three hundred F का जो स्विंग आर्म का जो क्वालिटी है मेरे को थोड़ा सा बढ़िया लग रहा है as compare to Pulsar N two fifty. दोनों में आपको पीछे में मिलती है मोनोशॉक जो आपका मल्टी स्टेप एडजस्टेबल है। इधर आपको इंड्योरेंस की मोनोशॉक मिलती है और C B three hundred F में आपको शोभा की मोनोशॉक मिलती है। तो यहाँ पे सस्पेंशन कंफर्ट की अगर बात करें तो C B three hundred F का जो रियर सस्पेंशन है ये भी थोड़ा सा स्टीपर साइड है। आप अगर n250 से कंपेयर करोगे, n250 का जो रियर सस्पेंशन है वो भी आपको थोड़ा सा जो है सॉफ्ट साइड पे देखने को मिलेगा। बाकी n250 में आपको मिडिल स्टैंड देखने को मिलती है, but C B three hundred F में जो है आपको मिडिल स्टैंड देखने को नहीं मिलती है। बाकी दोनों में आपको रियर में डिस्क दिया गया है, डुअल चैनल एबीएस है। C B three hundred F में आपको रियर में टू ट्वेंटी एम एम की डिस्क मिलती है, n250 में आपको रियर में 230 थर्टी mm की पेटल डिस्क मिलती है, वो भी डुअल चैनल एबीएस के साथ, ग्रीमे का कैलिपर। इसमें भी आपको डुअल चैनल एबीएस मिलती है, ये आपका निसिन की कैलिपर के साथ आती है। टेल लाइट जो है दोनों में आपको डिफरेंट टेल लाइट मिलती है, दोनों में आपको एलईडी टेल लाइट दिया गया है। ये आप देख पा रहे होंगे LED tail light with LED blinkers, number plate का जो लाइट है वो भी आपको एलईडी मिलती है। एंड इधर जो है आपको मड प्रोटेक्शन दिया गया है। एंड रियर से इसकी लुक देख पा रहे हो। और यहाँ पे अगर n250 की लुक की बात करूँ तो n250 और थोड़ा सा स्पोर्टी लगती है पीछे से। यहाँ पे LED tail light with LED blinkers, और इसमें आई थिंक नंबर प्लेट का लाइट आपको बल्ब में देखने को मिलती है। एक बार इसको स्टार्ट करके मैं देख ले रहा हूँ। ओके, ये हाँ, इसमें नंबर प्लेट का जो लाइट है वो आपको मिलती है बल्ब में। बाकी इसमें आपको कंपनी फिटेड टेल टाइडी दिया गया है। एंड टायर हगर अलग से जो है आपको यहाँ पे n250 में देखने को मिलती है। एंड इधर भी एक छोटा सा जो है मडगार्ड दिया गया है, इसकी भी पीछे में आपको मडगार्ड देखने को मिलती है, बट कोई भी टायर हगर देखने को नहीं मिलती है। ओके, इधर आपका साड़ी गार्ड दिख रहा होगा जो फाइबर बॉडी में दिया गया है। इधर आपको मेटल की साड़ी गार्ड मिलती है। चेन पॉकेट दोनों बाइक की टोटली डिफरेंट है, दोनों में आपको ओपन चेन सेटअप मिलती है। इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलती है टो शिफ्टर के साथ। इसमें आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलती है टो शिफ्टर के साथ। Side stand with side stand engine cut off sensor जो है आपको दोनों बाइक में देखने को मिल जाएगी। हैंडल बार की अगर बात करें तो इसमें आपको सिंगल ट्यूबुलर हैंडल बार देखने को मिलती है। और आप अगर Honda C B three hundred F को देखोगे, इसकी भी जो हैंडल बार का डिज़ाइन है ये भी काफ़ी हद तक वाइड है। इसमें भी आपको सिंगल हैंडल बार देखने को मिलती है। ओके, अभी आते हैं मीटर कंसोल की तरफ। तो यहाँ पे Honda C B three hundred F में भी आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल मिलती है, जिसका ब्राइटनेस को जो है आप चाहे तो कंट्रोल कर सकते हो। इसका ब्राइटनेस जो आई थिंक फाइव स्टेप तक जो इसकी ब्राइटनेस को आप कम बढ़ा सकते हो। यहाँ पे आपको मिलती है गियर पोजिशन इंडिकेटर, इधर आपका टैकोमीटर दिया गया, फ्यूल गेज, यहाँ पे आपका ट्रिप मीटर, इधर आपका फ्यूल इकोनॉमी। बाकी इसके साथ साथ आपको average speed and battery voltage इसमें आपको देखने को मिलती है। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे ट्रिप बी एंड उसके साथ साथ टोटल ओडोमीटर आपको इसमें दिख रहा होगा। 12000 किलोमीटर जो मैं इस बाइक को चला चुका हूँ। बहुत जल्द जो है इसकी आपको ओनरशिप रिव्यू भी देखने को मिल जाएगा चैनल पे। साइड स्टैंड इंडिकेटर इसमें आपको देखने को मिलती है, सर्विस रिमाइंडर देखने को मिलती है। यहाँ पे आपका टाइम शो करता है, इधर आपका स्पीडो डिटेल्स। और ये आपका ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाला मॉडल नहीं है, ये मेरा 2023 मॉडल है। अभी 2024 में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाला मॉडल ही जो है देखने को मिलती है। तो ब्लूटूथ से जब आप कनेक्ट करोगे, miss call alert, call alert, SMS alert जो है उसमें आपको एक नोटिफिकेशन की तरफ जो है अलग से देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको मिलती है इंडिकेटर की signal, ABS, high beam, engine malfunction, neutral की सिग्नल, ट्रैक्शन कंट्रोल को जिसको आप चाहे तो ऑफ ऑन कर सकते हो। यहाँ पे इंडिकेटर की सिग्नल, यहाँ पे आपको मिलती है इंजन किल स्विच, इधर आपका हैजार्ड का स्विच दिया गया, इधर आपका सेल्फ स्विच, यहाँ पे हाई बीम, लो बीम और यहाँ पे हॉर्न, बहुत ही बेसिक हॉर्न है। और इंडिकेटर की स्विच आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। क्लच की अगर बात करो तो स्लिप एंड असिस्ट क्लच की वजह से बहुत ही लाइट क्लच इसमें आपको मिलती है। एंड इसमें आपको टाइप सी चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है, साइड में आपको मिलती है टाइप सी चार्जिंग सॉकेट। वही अगर यहाँ पे pulsar n250 की बात करें तो इसका मीटर कंसोल थोड़ा सा ज़्यादा लोडेड है as compare to Honda C B three hundred F. First of all तो इसको जैसे आप ऑन करते हो एक फुल स्वाइप लेती है। इसमें आपको मिलती है टर्न बाई टर्न नेविगेशन, इसमें आपको देखने को मिलती है, यहाँ पे दिखाता है Miss call alert, call alert, S M S alert, कौन कॉल कर रहा है, किन का मैसेज आ रहा है, सब कुछ इसमें आपको देखने को मिलती है जब आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हो। सर्विस रिमाइंडर इसमें आपको देखने को मिलती है। इसमें आपको मल्टीपल एबीएस मोड दिया गया है। जैसे ही अभी रोड मोड पे है, इसको अगर आप रेन मोड पे स्विच करते हो तो रेन मोड पे इसका जो एबीएस इंटरवेंशन है थोड़ा सा ज़्यादा एक्टिव हो जाती है। इसमें आपको ऑफ रोड मोड भी मिलती है। ऑफ रोड मोड पे ही बेसिकली इसका ट्रैक्शन कंट्रोल को भी जो है आप चाहे तो ऑफ ऑन कर सकते हो। तो बाकी इसमें आपको फ्यूल गेज दिया गया है, gear position indicator, speedo details, odo आपका एवरेज फ्यूल इकोनॉमी यहाँ पे दिखा रहा है 41 का यहाँ पे शो करता है। यहाँ पे time, side stand indicator, tachometer, oil check light, indicator के सिग्नल, न्यूट्रल के सिग्नल, हाई बीम के signal, traction control, ABS, engine malfunction indicator के सिग्नल। तो इसमें भी आपको काफ़ी तगड़ा मीटर कंसोल मिलती है एंड ट्रैक्शन कंट्रोल के साथ साथ इसमें आपको टर्न बाई टर्न नेविगेशन भी देखने को मिलती है और कौन बंदा कॉल कर रहा है उनका प्रॉपर कॉलर आईडी या फिर कॉल नेम जो है वो यहाँ पे शो करती है, जो आपको Honda C B three hundred F में शो नहीं करती। स्विच कंसोल थोड़ा सा प्रीमियम आपको फील होगा। बैकलाइट स्विच पैनल इसमें आपको दिया गया, इंजन किल स्विच यहाँ पे है। इधर आपका मेन हेडलाइट ऑन ऑफ करने की स्विच, इधर आपका सेल्फ स्विच, यहाँ पे मेनू स्विच, यहाँ पे high beam, low beam, dipper की स्विच, इधर आपका इंडिकेटर की स्विच और हॉर्न। इसका हॉर्न थोड़ा सा लाउड है as compare to C B three hundred F. इधर भी आपको सॉफ्ट क्लच सेटअप मिलती है क्योंकि इसमें भी आपको स्लिप एंड असिस्ट क्लच दिया गया है, प्रॉपर मेटल की बार दिया गया है। एंड इसका भी जो फिट एंड फिनिश है काफ़ी हद तक प्रीमियम है। इसमें भी आपको यूएसबी चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलती है और रियर व्यू मिरर का जो व्यू है वो थोड़ा सा आपको बेटर n250 में जो है देखने को मिलेगा क्योंकि इसका जो मिरर है थोड़ा सा वाइड है as compare to Honda C B three hundred F. तो मीटर कंसोल वाइज जो है n250 में आपको ज़्यादा फीचर्स मिलती है, मीटर कंसोल में ज़्यादा चीज़ जो है देखने को मिलती है आप अगर Honda C B three hundred F के साथ अगर कंपेयर कर रहे हो तो। एंड उसके साथ साथ व्हील बेस की अगर बात करें तो यहाँ पे C B three hundred F का जो व्हील बेस है वो है थर्टीन नाइन्टी एम एम, तेरह सौ नब्बे एम एम के आसपास, और n250 का जो व्हील बेस है वो है थर्टीन फोर्टी टू एम एम। तो n250 का जो व्हील बेस है थोड़ा सा छोटा है as compare to C B three hundred F, जिसके कारण C B three hundred F का जो हाईवे स्टेबिलिटी है या फिर जो कॉर्नरिंग कैपेबिलिटी है, कॉर्नरिंग में ज़्यादा स्टेबल आपको फील होगा as compare to Pulsar N two fifty. And highway stability भी आपको व्हील बेस के कारण थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर आपको फील होगा C B three hundred F में। उसके साथ साथ जैसे n250 का जो बढ़िया चीज़ है वो है इसकी हेडलाइट थ्रो, इसकी ब्रेकिंग सिस्टम, इसके ब्रेकिंग जस्ट नेक्स्ट लेवल है, इसकी एग्जॉस्ट नोट, उसके साथ साथ इसकी सीट कंफर्ट, इसकी मीटर कंसोल भी काफ़ी लोडेड है। वही अगर यहाँ पे Honda C B three hundred F की बात करें तो, तो इसका जो स्टीपर सस्पेंशन है इसके वजह से आपको हाईवे में थोड़ा सा ज़्यादा स्टेबल फील होती है। उसके साथ साथ होंडा का रिफाइनमेंट, होंडा का रिलायबिलिटी, एरोडायनामिक डिज़ाइन, माइलेज अच्छी है इस बाइक की, इसकी टॉर्क अच्छी है, इसकी ग्राउंड क्लियरेंस बढ़िया है। तो कुछ खामियां आपको C B three hundred F में भी देखने को मिलेगा, कुछ खामियां आपको n250 में भी देखने को मिलेगा।
उसके साथ साथ कुछ बेहतरीन चीज़ आपको C B three hundred F में भी देखने को मिलेगा, कुछ बेहतरीन चीज़ आपको n250 में भी मिलेगा। तो मेरा हिसाब से आप अगर सिर्फ सिटी में राइड कर रहे हो then definitely go for Pulsar N two fifty, क्योंकि इसमें आपको पाँच गियर मिलती है। अगर सिक्स गियर मिल जाता है इसको तो डेफिनेटली मैं हाईवे के लिए जो इसको रिकमेंड करता। वही अगर यहाँ पे Honda C B three hundred F की बात करें तो ये एक ऐसा बाइक है जिसको आप सिटी में भी बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से चला पाओगे। एंड हाईवे में जो है स्पेशली इसमें आपको सिक्स गियर के कारण इसमें रिफाइंड जो है वो आपको फील होती है। लाइक आप अगर हंड्रेड के स्पीड पे छः गियर पे अगर इस बाइक को चला रहे हो हंड्रेड के स्पीड पे, लगभग C B three hundred F अगर सिक्स थाउजेंड आर पी एम में हंड्रेड के स्पीड पे चलती है सिक्स गियर पे, वही अगर इसमें एक गियर कम होने की वजह से ये थोड़ा सा हायर आर पी एम में चलेगा। ये अगर छः हज़ार आर पी एम में चल रहा है हंड्रेड के स्पीड पे तो यही साढ़े छः हज़ार आर पी एम में ये आपको हंड्रेड के स्पीड पे चलती हुई देखने को मिलेगी, जिसके कारण जो इसमें आपको माइलेज थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा as compare to Honda C B three hundred F. तो हाईवे और सिटी पर्पज़ के लिए मेरा हिसाब से Honda C B three hundred F is the best option. और आप अगर सिटी में राइड कर रहा हो, कभी कभी आपको हाईवे में जाना पड़ता है, then definitely go for Pulsar N two fifty. And Pulsar N two fifty and C B three hundred F दोनों बाइक को जो है आप side by side test ride ले सकते हो। रोल्टा बाजार से आपको n250 की टेस्ट राइड मिल जाएगी और होंडा बिगुन नॉर्थ कोलकाता से जो आपको टेस्ट राइड मिल जाएगी। दोनों शोरूम का डिटेल्स जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरा हिसाब से दोनों बाइक को आप साइड बाय साइड एक बार टेस्ट राइड लेके देखो, आपको जौन सी भी बाइक पसंद आती है सबसे बेस्ट होगा वही आप चूज़ करो। मेरा कंपेरिजन या फिर कोई भी दूसरा किसी का वीडियो देख के आप परचेज मत करो। मेरा जो एक्सपीरियंस दोनों बाइक से मिला है, क्योंकि मैं C B three hundred F को ओन करता हूँ, इसको लेके लॉन्ग राइड किया हूँ, और n250 को मैं ओन नहीं करता हूँ, बट एफ टू फिफ्टी को जो है मैं लेके लॉन्ग राइड किया था। तो मेरा हिसाब से जो है हाईवे के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल जो आपको C B three hundred F आपको फील होगा as compare to Pulsar N two fifty. तो I hope दोस्तों आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप लोग जरूर नीचे मेरे को कमेंट करना मत भूलिएगा कि 2024 में आप C B three hundred F को ले रहे हो या फिर pulsar n250 को ले रहे हो। बाकी वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।